बादलों का घर, मेघालय का यही मतलब है। पूर्वोत्तर भारत के इस छोटे से राज्य में पहाड़ ही पहाड़ हैं। समुद्र तल से करीब 100 मीटर से लेकर लगभग 2000 मीटर तक की ऊंचाई वाले पहाड़। थिन रॉयट गाँव में साढ़े तीन हजार लोग रहते हैं। ज्यादातर खासी जनजाति से हैं। उनमें से आधे लोग ही पढ़ना लिखना जानते हैं। सोनिया भूपलांग यहाँ तीन साल से सहायक नर्स और आया के रूप में काम कर रही हैं। उनका ध्यान बच्चों और उनकी माओं पर है। अगर उनके मरीज स्वास्थ्य केंद्र तक नहीं आ पाते तो वो उनके घर चली जाती हैं। पैदल लंबी दूरी की यात्रा करनी पड़ती है। उन्हें अच्छा लगता है, वो जानती हैं कि उनका काम जिंदगियां बचाना है।
Shim dawai ta pat de kumba ki long kme ngi check up ro ya ki khlong ro ngi ai injection ki don ro ki nong kha bat kumta ki ya ka family planning service ro ngi provide te ki briew ki ban shim dawai hangne ki dei ki briew ki ba pang minor minor ki ba pang malu mala mdei ki ba jor te ki ba jor te ngi refer sha sha ki ba halor.
हम बच्चों को टीका लगाते हैं, माओं की सेहत में सुधार के लिए उपचार करते हैं, परिवार नियोजन के बारे में बताते हैं। हम यहाँ मरीजों का इलाज कर सकते हैं, लेकिन अगर उन्हें कोई गंभीर बीमारी है या उन्हें बड़ा इलाज चाहिए तो सरकारी अस्पतालों को रेफर कर देते हैं।
सोनिया जिस सरकारी स्वास्थ्य उपकेंद्र में काम करती हैं वो इलाके के करीब 8000 लोगों को सेवाएँ देता है। लेकिन पहले यहाँ इतना काम नहीं था, क्योंकि बहुत से गांवों की तरह थिनरॉयट में भी बिजली की सप्लाई भरोसेमंद नहीं थी। लाइट कुछ ही घंटों के लिए रहती थी।
Hoi ye kata te ngi shem ba hi ki bun ki nong song shnong ba shwa ban bat wan kane ka solar ki ong bet ba hangtai pat yang te ki ong bet ba ndalit khan da ro kalai kam don te bha ba kha hayeng.
चूँकि हमारे पास बिजली सप्लाई नहीं थी तो मरीज आने से डरते थे। ख़ासतौर पर गर्भवती महिलाएँ यही समझती थीं कि उपकेंद्र पर आने की जगह घर पर ही डिलीवरी करना सही है।
Meghalaya में करीब आधे शिशु अस्पतालों में नहीं बल्कि अपने घरों में जन्म लेते हैं, लेकिन कई बार मामला पेचीदा हो जाता है। इस राज्य में नवजात और मां की मृत्यु दर राष्ट्रीय औसत के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा है। घर पर एक के बाद एक डिलीवरी के बाद सैंतीस साल की भालंग ने अपने सातवें बच्चे को एक साल पहले थिनरॉइट उपकेंद्र में जन्म दिया।
Por ba kha talang la suken maladan
जिस दिन मेरा बच्चा पैदा हुआ यहाँ बिजली नहीं थी।
shibun ta por ba kha
थोड़ा उजाले में काम चलाने के लिए मोमबत्तियाँ जलानी पड़ीं।
la
बच्चे को गर्म रखने के लिए कोयले की अंगीठी लगाई।
sa khlong da ka shola.
ये स्थिति सौर मंडला फाउंडेशन और उसके सह संस्थापक नागा कार्तिक के ध्यान में आई। ये एनजीओ मेघालय के दूर दराज इलाकों में बसे समुदायों के बीच काम करता है। उन्हें इलाके के दूसरे उपकेंद्रों की समस्याओं का भी पता चला। फ्रिज न होने से वैक्सीन संभाली नहीं जा सकती। बिजली नहीं थी तो चिकित्साकर्मी यहाँ रह भी नहीं सकते थे। नतीजतन आपात स्थिति होने पर उन्हें आने जाने में लंबा समय लगता था।
And this could be the golden hour where, um, you know, if it's a high risk pregnancy, then you, you've, you've lost the time to actually do the medical intervention.
high risk pregnancy को देखते हुए ये वक्त बड़े काम का हो सकता है, लेकिन आपका कीमती समय तो चला गया, आप कोई इलाज नहीं कर पाए।
इसका समाधान था विकेंद्रीकृत सौर ऊर्जा। इसके लिए सेल्को फाउंडेशन से मुलाकात की गई। ये एनजीओ पूरे भारत के स्वास्थ्य केंद्रों में सौर ऊर्जा लगा रहा है। लेकिन यहाँ बादलों के घर में सूरज कई कई दिन तक गायब रह सकता है। यहाँ पर बारिश भी खूब होती है। ऐसे में सौर ऊर्जा काम नहीं करेगी।
I think the the weather in Meghalaya has been one of the center points of how we designed it.
इन प्रणालियों को तैयार करते समय मेघालय का मौसम निश्चित रूप से हमारे ध्यान में था। हमने कहा, चलो देखते हैं कि कुल मिलाकर यहाँ पर धूप कितनी रहती है।
Said let's look at all of this together in terms of what is the solar irradiance that they get, uh, and then sort of maybe just take the worst of the of the region in the state and try and design a system that is designed to work in that situation.
उस नज़रिए से और धूप के लिहाज से ख़राब से ख़राब इलाके को ध्यान में रखते हुए कारगर सिस्टम बनाने की कोशिश की गई।
उस सिस्टम को देश के दूसरे हिस्सों में इस्तेमाल होने वाली सौर क्षमता के मुकाबले करीब डेढ़ गुना ज़्यादा क्षमता चाहिए थी। आसमान में कई कई दिन तक बादल छाए रहने के बीच ज़्यादा पैनल और बड़ी बैटरियाँ सिस्टम को चालू रखती हैं। डिज़ाइन कामयाब रहा, अब ज़्यादा माएँ क्लिनिक आ रही हैं।
Previously, out of the 460 sub-centers, about 130, 140 of them conducted deliveries.
पहले 460 उपकेंद्रों में से 130 से 140 केंद्रों में डिलीवरी हो रही थी।
Apart from other efforts, solar also has added.
दूसरी कोशिशों के साथ सौर ऊर्जा भी जुड़ गई है।
Now we are close to 360 of our sub-centers are conducting deliveries.
साढ़े तीन सौ से 360 उपकेंद्रों में अभी डिलीवरी होने लगी है।
So what happens is that uh, the safe delivery of the pregnant women increases.
अब माएँ सुरक्षित माहौल में जन्म दे रही हैं।
That thereby that reduces maternal deaths for us.
मातृ मृत्यु दर में भी कमी आई है।
थिनरॉइट में सौर ऊर्जा बड़ा बदलाव लाई। फ्रिजों में टीके रखे जाने लगे हैं। जटिल परिस्थिति से निपटने के लिए लेबर कक्षों में रोशनी, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर और सक्शन मशीनें आ गई हैं। बिजली की सप्लाई निर्बाध है।
Te nadu ban shwa hi kampat nadu bam pat wan ka solar jar ba hi kam tam hi kini ki nong kha mo ki bawan ba met ka yong namar ba lung ru ban pensai don jaka ban pensai ba ka radiant warmer ka barem ru kan kamlong shu.
हम सब लोगों को ये बता रहे हैं कि हमारे सेंटर में सौर बिजली लग गई है। माएँ अब यहाँ आ सकती हैं, उन्हें यहाँ इलाज मिलेगा और लंबी दूरी तय करके शहर नहीं जाना पड़ेगा।
Meghalaya का लक्ष्य है कि 2024 के अंत तक वो अपने स्वास्थ्य उपकेंद्रों में विकेंद्रीकृत सौर ऊर्जा से बिजली इस्तेमाल करने वाला देश का पहला राज्य बने।